अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ ये rasmalai cake. ये rasmalai cake है ना, मैंने ईद की मतलब चाँद रात के रात में बनाई थी। ये मेरा बहुत ही जल्दीबाजी का केक था और ये मैंने मतलब अपने घर पे ही खाने के लिए बनाई थी। घर पे मतलब ईद में जो सब लोग मिलने आते हैं ना, उसी के लिए मैंने ये बनाई थी और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था। तो मैंने सोचा कि इसकी रेसिपी आप लोगों के साथ में शेयर कर लेती हूँ। तो बस मैं इसे बना बना के आपको दिखाऊँगी, बहुत ही इजी तरीका बताऊँगी और आप भी ज़रूर इसे बना के ट्राई कीजिएगा। इसे बनाने के लिए मैंने ना डेढ़ कप प्रीमिक्स का यूज़ करके इसे बनाई थी और प्रीमिक्स में मैंने सिर्फ येलो फूड कलर डाली थी, बाकी स्पॉन्ज जिस तरीके से बनाते हैं उसी तरीके से मैंने इसको बना ली थी। स्क्वायर टिन में मैंने बनाई हूँ इसको और इसकी लिंक मैं दे दूँगी नीचे, स्पॉन्ज कैसे बनाते हैं आप उस वहाँ से देख लीजिएगा मैंने स्पॉन्ज कैसे रेडी की हूँ। बस इस तरीके से मैंने नहीं इसको तीन लेयर में कट कर ली हूँ। आप अंदर से देख सकते हो मेरे केक में कितनी अच्छी सी जाली बनी हुई है। जो मैं लिंक शेयर करूँगी वो मैंने डायरेक्ट अपने प्रीमिक्स से नहीं बनाई हूँ, डायरेक्ट मैं केक बना के स्पॉन्ज बना के आपको दिखाऊँगी। और ये जो मैंने बनाई हूँ ना, ये प्रीमिक्स से बनाई हूँ। तो प्रीमिक्स का तो आपको पता ही है, कुछ करना नहीं होता है, बस उसमें थोड़ा सा दो चम्मच तेल और अगर आप फूड कलर डालना चाहते हो तो कलर, और फिर बस पानी डाल के मिक्स करना है और बेक कर लेना है। इस बार मैंने जेन्ना की है ना गोल्ड वाली ये क्रीम ली हूँ। इसका टेस्ट मुझे बहुत ही ज़्यादा दूसरी वाली क्रीम से बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। ये मैंने पहली बार ही लाई थी, लेकिन इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा औसम था। बाकी रेट में है ना ये बीस रुपया वो वाले मेरी पहले वाली जो क्रीम यूज़ करती थी उससे ज़्यादा था, लेकिन टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा था इसका। अब मैं है ना क्रीम को बीट कर रही हूँ। मैंने अंदाजे से एक कप के बराबर क्रीम ले ली हूँ। अभी मैं मुझे अगर कम लगेगी ना तो वापस से मैं बीट कर लूँगी। पहले मैं थोड़ी ही बीट करती हूँ क्योंकि बच जाने के बाद वो वेस्ट होती है क्रीम। और मैं है ना अपने केक में है ना बहुत जो घर पे खाने के लिए केक बनाती हूँ उसके लिए बहुत कम क्रीम का यूज़ करती हूँ, क्योंकि मेरे घर में है ना सब लोग क्रीम हटा हटा के इसका स्पॉन्ज खाते हैं, तो मेरे घर में क्रीम बहुत कम पसंद करते हैं। अब क्रीम को बीट करते हुए उसमें मैंने थोड़ा सा येलो फूड कलर डाली हूँ, मैंने जेल कलर डाली हूँ और एकदम हल्का ही कलर मैंने रखी हूँ।
क्रीम मेरी बीट हो चुकी है। अब एक पाइपिंग बैग में मैं अपनी क्रीम को फिल कर लूँगी। आप चाहो तो डायरेक्ट भी लगा सकते हो, लेकिन क्रीम है ना पाइपिंग बैग में डाल के लगाने से है ना बहुत अच्छी से आप केक पे लगा सकते हो। और जो बिगनर्स हैं ना, जो सीखना चाहते हैं केक, उनके लिए भी बहुत ही ज़्यादा इजी हो जाता है इस तरीके से लगाने से। अब यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने दो डब्बे में रसमलाई ली हूँ। एक में है ना मैंने बड़ी वाली रसमलाई ली हूँ जो बड़े डब्बे में है, आप देख सकते हो। और छोटे में है ना मैं ऊपर से डेकोरेट करने के लिए छोटी वाली रसमलाई ली हूँ। तो यहाँ पे मैंने रसमलाई के रस से ही इसको अच्छी तरीके से पूरा इस तरीके से, जैसे हम शुगर सिरप से करते हैं ना, उसी तरीके से रसमलाई वाले में रस का यूज़ करना होता है और पूरा अच्छी तरीके से सोप कर लेंगे। अब सोप अच्छी तरीके से सोप करने से स्पॉन्ज भी एकदम रसमलाई का टेस्ट आता है। और बस इस तरीके से इसमें पाइपिंग बैग की मदद से मैं एकदम इससे आसान हो जाता है केक बनाना। और पूरे भी, पूरे केक में ना एक बराबर से क्रीम लगती है। तो बस इस तरीके से लगाने के बाद मैं प्लेट नाइफ से इसको एकदम अच्छी से स्मूथ कर लूँगी पूरा ऊपर से। आप वीडियो में देख सकते हो। बस इसे प्लेन करने के बाद मैं इस केक को है ना थोड़ा सा हाइट देना चाह रही हूँ। तो बस आपको अभी मैं दिखाती हूँ किस तरह से आप अपने केक केक को है ना थोड़ा हाइट दे सकते हो कम क्रीम का यूज़ करके। इस तरीके से कम क्रीम का यूज़ करके आप, आप अगर अपने केक को हाइट देना चाह रहे हो तो आप इस तरीके से चारों तरफ़ बस एक बाउंड्री की तरह बना लीजिए और इससे केक को थोड़ा सा आपके हाइट मिलेगी। अब इसके अंदर मैं रसमलाई जो है उसको छोटे छोटे टुकड़े में तोड़ तोड़ के डाल रही हूँ। आप देख सकते हो वीडियो में। और मैं इसमें है ना बहुत ज़्यादा भर भर के डालूँगी क्योंकि मेरा rasmalai cake के हर बाइट में है ना रसमलाई आना चाहिए। इस, और ये मैं अपने घर के लिए ही बना रही हूँ तो मैं भर भर के डाल रही हूँ, कोई कंजूसी नहीं है इसमें। इस तरीके से निचोड़ ले रही हूँ मैं उसका रस जो है, क्योंकि मैंने पहले ही डाल चुकी हूँ। अब इस पर बहुत ज़्यादा मैं और नहीं रस डालना चाहती हूँ तो इसलिए मैंने उसको पूरा रस उसका निकाल के इस तरीके से छोटा छोटा तोड़ के इसके ऊपर डाल दी हूँ। आप देख पा रहे होंगे कि मैंने कितना इसमें इसके अंदर भर भर के एकदम डाली हूँ। तो जब भी आप ये खाओगे ना तो इसमें एकदम पूरा हर बाइट में रसमलाई का टेस्ट आएगा। अब इसी तरीके से मैंने दूसरा भी अपना लेयर रख दी हूँ और उसको भी रसमलाई के रस से ही पूरा इस तरीके से सोप कर लूँगी।
पूरे केक को सोप करने के बाद सेम उसी प्रोसेस से आगे आगे करते जाना है। अब बस मेरा पूरा सोप हो गया है। अब उसी तरीके से मैंने दूसरे वाले को भी, लेयर को भी मैंने इसी तरीके से पाइपिंग बैग में और ज़्यादा क्रीम भर के और पूरा कवर कर दी हूँ। बस लगा लेना है और सेम स्टेप फॉलो करना है आपको। ये देख लीजिए। अब दूसरा वाला भी मैं इसी के ऊपर ऐसी तरीके से बाउंड्री की तरह चारों तरफ़ से है ना कर दूँगी। तो ये थोड़ा सा मेरे केक को हाइड मिलेगी। बहुत से लोग हैं ना इसको थोड़ा क्रीम ज़्यादा डाल के हाइड करते हैं। लेकिन मुझे क्रीम यहाँ पे ज़्यादा नहीं चाहिए क्योंकि मेरे घर पे सब लोग वो क्रीम को है ना साइड में कर देते हैं खाने के टाइम पे। और इस लेयर में भी मैंने दो बड़ी वाली रसमलाई टिक्की का यूज़ की हूँ। बड़ी वाली ये रसमलाई है तो तोड़ तोड़ के मैंने पूरा उसके अंदर डाल दी हूँ। अब ये लास्ट लेयर को मैंने शुगर शुगर सिरप नहीं, ये दूध मलाई का, रसमलाई का जो रस है उसी से कवर कर रही हूँ पूरा। इस तरह से करने से है ना पूरे स्पॉन्ज में भी बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। अब ऊपर की लेयर को मैंने पतला पतला ही क्रीम लगाऊँगी, क्योंकि मैं इसको क्रम कोट करके अभी थोड़ी देर के लिए है ना फ्रिज में डाल दूँगी। थोड़ी देर के लिए नहीं मतलब आधे घंटे के लिए इसको डालना पड़ेगा मुझे। और ये चाँद रात है आज जब मैं बना रही थी तो मुझे काम भी बहुत था तो मैंने इसको बस फटाफट से ऊपर से और साइड से भी थोड़े थोड़े से करम कोट करके इसको रख दी थी। आधे घंटे के लिए ही मैंने फ्रिज में रखी थी। आप चाहो तो एक से दो घंटे के लिए भी इसको फ्रिज में डाल सकते हो। बस मैंने आधे घंटे रख के अब ये दोबारा से केक को अपने निकाल के और अच्छी तरीके से फिनिशिंग देने के लिए दोबारा मैं इस पे क्रीम लगा रही हूँ। चारों तरफ़ से इस तरीके से घुमा घुमा के पाइपिंग बैग से ही मैंने इसको भी पूरा कवर की हूँ। आप चाहो तो डायरेक्ट भी लगा सकते हो। डायरेक्ट लगाने से उतनी अच्छी फिनिशिंग नहीं आती है।
इस तरीके से ना जो बिगनर्स हैं ना, वो भी अच्छी तरीके से लगा पाएँगे। और ये बहुत ही इजीली हो जाता है और कहीं कम और कहीं ज़्यादा क्रीम भी नहीं लगती इस तरीके से लगाने से। अब मैं ये चारों कोनों, कोने को है ना इस तरीके से कर दूँगी तो बहुत अच्छी से ये बन जाएगा। और बस एक से दो बार ही है ना प्लेट नाइफ घुमाना पड़ता है और ये बहुत अच्छी से एकदम स्मूथली हो जाता है। एकदम लाइट हाथ से ही करना है, ज़्यादा ज़ोर नहीं लगाना है। बस इस तरीके से। और बस मैं ऊपर को, को भी है ना थोड़ा कम कम क्रीम लगा के करूँगी। ये देखिए साइड को है ना मैंने कर ली हूँ थोड़ा थोड़ा सा। अब ऊपर से मैं स्मूथ कर लूँगी थोड़ा सा प्लेन करके, क्योंकि मुझे ऊपर में है ना थोड़ा डिज़ाइन बनाना है तो मैं बहुत ज़्यादा ही क्लीन नहीं करूँगी। अब मैंने ये रोज़ बना रही हूँ, चारों कोनों पे है ना मैं रोज़ बना दूँगी। स्टार नोज़ल से मैंने इसको रोज़ बना दी हूँ और बीच में भी एक रोज़ में बना दी हूँ। और अब बस ये इस तरीके से सिंपल सी ही मैंने डिज़ाइन बनाई हूँ इस पे और ये देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा था। आप चाहो तो अपने हिसाब से कोई भी डिज़ाइन चूज़ कर सकते हो आप अपनी पसंद से। मैंने बस मेरे दिमाग में यही चल रहा था कि मैं यही डिज़ाइन बनाऊँगी और मैं बस यही डिज़ाइन बना ली हूँ, क्योंकि मैं बहुत जल्दीबाजी में ये केक बना रही हूँ। तो बस मेरे को जल्दी जल्दी में यही डिज़ाइन समझ आई, लेकिन ये बनने के बाद बहुत ज़्यादा खूबसूरत भी लग रही थी डिज़ाइन। अब मैं, मैं जो पांच फ्लावर बना के बनाई हूँ ना, पांचों में ये रसमलाई जो मैं छोटी वाली लाई थी छोटे डब्बे में, वो वाली इस पे रख रही हूँ इस तरीके से। अब ये जो छोट थोड़ा थोड़ा बचा हुआ है मेरा क्रीम, वो इस तरीके से डॉट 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 करके मैं नीचे के भी पूरा कवर कर लूँगी चारों तरफ से। ऐसा बनाने में ना ये बहुत अच्छा दिखता है बॉर्डर और ये बहुत कम क्रीम भी लेता है। तो बस मेरा ये केक बन के तैयार हो गया है। और यहाँ पे मैं मेरे पास सिल्वर सिल्वर ना फ्लेक्स जो आता है केक पे डालने वाला, वो नहीं था मेरे पास है ना। सिल्वर जो खाने में या फिर मिठाइयों में लगाने वाला सिल्वर पेपर जो आता है ना, ये एडिबल होता है। और ये वाला था तो मैंने सोची कि चलो जुगाड़ू तरीका यूज़ करते हैं और इसको थोड़ा थोड़ा इसके ऊपर मैं लगा दी थी।
केक पे लगाने वाला अलग से आता है वो सिल्वर फ्लेक्स, वो मेरे पास नहीं था, इसलिए मैंने ये जुगाड़ू तरीका यूज़ की हूँ। अब इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा बादाम बादाम ही थोड़ा थोड़ा कट करके डाल दी हूँ। और थोड़ा से है ना रोज़ पेटल भी मैंने तोड़ तोड़ के इसको अच्छी तरीके से साइड वगैरह में और बीच बीच में सब जगह लगा दी हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आज का केक आपको लोगों को पसंद आया होगा और पसंद आया होगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। मिलती हूँ ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।